अंतरिक्ष में युद्ध की तैयारी कर रहे हैं ये देश। तेज़ी से बदलती इस दुनिया में युद्ध का तरीका भी बदल गया है। अब पारंपरिक हथियारों की जगह आधुनिक और कल्पना से परे घातक हथियारों ने ले ली है। लेकिन दुनिया यहीं रुकने को तैयार नहीं है, बल्कि हर देश एक से बढ़कर एक तकनीक विकसित करते हुए अलग अलग तरह के हथियार बना रहे हैं। इसी क्रम में अब कुछ देश अंतरिक्ष में युद्ध करने लायक हथियार बनाने में जुट गए हैं। भारत भी इसमें पीछे नहीं है। कौन है वो देश जो अंतरिक्ष में युद्ध की तैयारी कर रहे हैं? चलिए जानते हैं सब कुछ इस वीडियो में आगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियोस की जानकारी के लिए बेल आइकन दबा लें। दोस्तों, फ़िलहाल भारत समेत कई देशों के पास हवा से हवा में, ज़मीन से हवा में या फिर हवा से ज़मीन पर मार करने वाले मिसाइल मौजूद हैं। लेकिन दुनिया के कई देश ऐसे हैं जो ज़मीन से अंतरिक्ष तक हमला करने वाले हथियार बना रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि जब अंतरिक्ष में कोई रहता ही नहीं तो फिर अंतरिक्ष तक हमला करने वाले हथियार बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी? तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज दुनिया के लगभग देश अंतरिक्ष में अपना सैटेलाइट भेजते हैं, जिसके ज़रिए पूरे संचार सिस्टम के साथ साथ नेविगेशन, सर्विलांस सिस्टम समेत दर्जनों तरह के बेहद ही महत्वपूर्ण सिस्टम काम करते हैं। अब अगर युद्ध की स्थिति में कोई देश अपने दुश्मन देश के सैटेलाइट को ही नष्ट कर देगा तो उस देश की संचार व्यवस्था के साथ साथ कई महत्वपूर्ण सिस्टम काम करना बंद कर देंगे। इसका बहुत बड़ा नुकसान दुश्मन देश को उठाना पड़ेगा। ये कहना भी गलत नहीं होगा कि आज की दुनिया सैटेलाइट के बिना थम सी जाएगी। ऐसे में आज अंतरिक्ष में युद्ध की तैयारी हर देश की पहली प्राथमिकता बनती जा रही है। अंतरिक्ष में युद्ध लड़ने के लिए यानी सैटेलाइट को नष्ट करने के लिए एंटी सैटेलाइट वेपन का इस्तेमाल किया जाता है। इस तकनीक को सबसे पहले सोवियत संघ के वैज्ञानिकों ने हासिल किया था। उसके बाद इस पर अमेरिका ने भी काम किया और अमेरिका को भी एंटी सैटेलाइट वेपन बनाने में कामयाबी मिल गई। रूस, अमेरिका, फ्रांस के अलावा चीन ने भी कुछ साल पहले अंतरिक्ष में मार करने लायक मिसाइल तैयार किए थे। जब दुनिया के लगभग बड़े देश एंटी सैटेलाइट हथियार बनाने में जुटे हुए हैं तो भला भारत कैसे पीछे रहता? आज वर्ल्ड में एक बड़ी अंतरिक्ष शक्ति के रूप में अपनी पहचान बना चुका भारत भी अंतरिक्ष में मार करने लायक हथियार बना चुका है। 2019 में मिशन शक्ति के तहत डीआरडीओ के वैज्ञानिकों ने एक ऐसा एंटी सैटेलाइट हथियार तैयार किया था, जिसके ज़रिए दुश्मन देश के सैटेलाइट को पल भर में नष्ट किया जा सकता है। इसका सफल परीक्षण भारत ने अपने ही एक पुराने सैटेलाइट को मार गिरा कर किया था। इसके बाद से भारत की ताकत दुनिया में और बढ़ गई है। दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें और ऐसी अमेजिंग जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और फिर बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन भी ऑन करें। धन्यवाद।